तो लाइक ज़रूर करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें, पास में आने वाले बेल आइकन को जरूर स्टार्ट करें ताकि आपको टाइम पर नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ पर सिद्धांत दे रखे हैं, उनके सामने प्रवर्तक और इन्होंने किन जानवरों पर प्रयोग किए थे। तो सबसे पहले दे रखी है S R theory. S R theory के प्रवर्तक हैं थॉर्नडाइक, इन्होंने भूखी बिल्ली पर अपना प्रयोग किया था। अब इसको याद करने की जो ट्रिक है वो आपको ध्यान रखनी है। ट्रिक ये है, थे सारा प्रयास करो, थे सारा प्रयास करो। थे से होगा थॉर्नडाइक, सा से होगा एस और रा से होगा आर, एस आर और प्रयास यानी प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत। इसका अन्य नाम है, एस आर थ्योरी का अन्य नाम है प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत, ये भी आपको ध्यान रखना है। और जो यहाँ पर ये एस आर दे रखा है इसकी फुल फॉर्म होती है स्टिमुलस रेस्पॉन्स थ्योरी, हिंदी में कहे तो उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, जिसके प्रवर्तक है थॉर्नडाइक, इन्होंने भूखी बिल्ली पर अपना प्रयोग किया था। नेक्स्ट है फिर अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, इसे सी आर थ्योरी के नाम से जाना जाता है। किसने इसका प्रतिपादन किया था या इसके प्रवर्तक कौन थे? तो ये थे इवान पेट्रोविच पावलोव। पावलोव ने प्रयोग किया था कुत्ते पर। तो अब इसकी ट्रिक देख लेते हैं, इसको याद करने की ट्रिक एकदम सिंपल ट्रिक है। ट्रिक इस प्रकार है, पाव से सिर तक, पाव से सिर तक, तो ये इसकी ट्रिक है। पाव से होगा पावलोव, से यहाँ पर साइलेंट है, सिर सिर स से होगा सी और र से होगा आर. तो ये आप ध्यान रखें, सी आर थ्योरी दी थी पावलोव के द्वारा। फिर नेक्स्ट है गेस्टाल्ट सिद्धांत। गेस्टाल्ट सिद्धांत के प्रवर्तक थे तीन, वर्दिमर, कोफका, कोहलर, और इन्होंने अपना प्रयोग किया था वन मानुष पर। तो ये आप ध्यान रखें। फिर नेक्स्ट देखते हैं, इसको याद करने की ट्रिक की भी जरूरत नहीं है, आप ध्यान रखें इसके जो प्रवर्तक है वो तीन है, वर्दिमर, कोहलर और कोफका। अधिकतर स्टूडेंट को इसके इनके बारे में पता भी होगा। नेक्स्ट देखते हैं क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? ये दिया गया था फ्रेडरिक स्किनर के द्वारा। इन्होंने अपने प्रयोग किए थे कबूतर और चूहों पर। तो अब हम ट्रिक जान लेते हैं। ट्रिक इस प्रकार है, स्किन रोज साफ करें। तो देखते हैं, स्किन रोज साफ करें। तो स्किन से क्या होगा? स्किन से होगा स्किनर, रोज से क्या होगा? रोज से होगा आर और ज से एस, आर एस थ्योरी। ये आपको ध्यान रखना है, जो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत है इसका अन्य नाम है आर एस थ्योरी और इंग्लिश में इसका फुल फॉर्म होता है रेस्पॉन्स स्टिमुलस थ्योरी और हिंदी में कहे तो अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत। तो ये आपको ध्यान रखना है। जितने भी ये अधिगम के सिद्धांत है इनके दो तीन एक्स्ट्रा नाम होते हैं, वो आपको ध्यान में होने चाहिए। एग्जाम में कंफ्यूजन की दृष्टि से कभी कभार कुछ अलग नाम दिए हो सकते हैं, जैसे यहाँ पर ये दे रखा है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। फिर नेक्स्ट है प्रबलन का सिद्धांत, इसका अन्य नाम है पुनर्बलन का सिद्धांत। किसने ये दिया था? ये दिया था सी एल हल के द्वारा।
और इन्होंने अपना प्रयोग किया था चूहों पर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि हल के द्वारा किस पर, किस जानवरों पर प्रयोग किया गया था, तो इनके द्वारा चूहे पर प्रयोग किया गया था। इसको याद करने की जो ट्रिक है वो एकदम सिंपल है। हल चलाने के लिए हमें बल की आवश्यकता होती है, तो हल चलाने के लिए हमें बल की आवश्यकता होती है। प्रबलन या पुनर्बलन, उसमें बल आ रहा है, तो इस तरह ट्रिक के माध्यम से आप इसको ध्यान रखें। नेक्स्ट है चिन्ह आकार अधिगम, या फिर इसको चिन्ह अधिगम सिद्धांत भी कहते हैं। चिन्ह आकार अधिगम सिद्धांत भी कहते हैं, साइन थ्योरी भी इसको कहा जाता है। तो ये सभी इसके नाम हैं। और इसके जो प्रवर्तक थे वो थे टॉलमैन, और टॉलमैन ने अपने प्रयोग किए थे चूहों पर। तो ये आप ध्यान रखें, टॉलमैन ने चूहों और बंदरों पर प्रयोग किए थे। तो ये आप ध्यान रखें, चूहों के साथ बंदरों भी आप ऐड कर सकते हैं। इन्होंने बंदरों पर भी अपने प्रयोग किए थे। अब इसको याद करने की ट्रिक देख लेते हैं। इसको याद करने की ट्रिक है, मैन का उद्देश्य साइन करना होता है। जो मैन होता है, मैन, टॉल मैन, मैन का जो उद्देश्य क्या होता है वो होता है साइन करना, ठीक है। इसका दूसरा नाम है साइन थ्योरी। ये आप ध्यान रखें, चिन्ह आकार अधिगम का दूसरा नाम है साइन थ्योरी। फिर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट काफी सिंपल है, सामाजिक अधिगम सिद्धांत के प्रवर्तक थे बांडुरा। तो यहाँ पर इसकी जो ट्रिक है याद करने की, वो ट्रिक है बांद्रा समाज से सीखता है। बांद्रा का आपको ध्यान रखना है, बांडुरा समाज से सामाजिक अधिगम। फिर नेक्स्ट है संरचनात्मक अधिगम। संरचनात्मक अधिगम के प्रवर्तक थे ब्रूनर। तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसकी जो ट्रिक है वो है बोन की संरचना। बोन की संरचना, बोन से होगा ब्रूनर, संरचना से होगा संरचनात्मक अधिगम। तो ये ट्रिक के रूप में आप इसको याद रखें। नेक्स्ट है क्षेत्रीय अधिगम सिद्धांत, किसके द्वारा दिया गया था? कुर्ट लेविन के द्वारा। तो लेविन, लेविन से आप ध्यान रखें लैंड को, लैंड यानी भूमि, क्षेत्र, तो क्षेत्रीय अधिगम सिद्धांत। तो इस प्रकार आप इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है मानवतावादी सिद्धांत, किसके द्वारा दिया गया था? मैस्लो के द्वारा दिया गया था। इसको याद रखने की ट्रिक आप इस प्रकार इसको याद रख सकते हैं कि मानवतावादी में आगे म से इसका शुरू हो रहा है ये, और मैस्लो में भी म से ये शुरू हो रहा है। इंटरलिंक करके आपको इसको याद करना है। मानवतावादी सिद्धांत मैस्लो। और मैस्लो ने पांच सोपान बताए थे अधिगम के, कौन कौन से वो मैं आपको यहीं पर बता देता हूँ, क्योंकि कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इन्होंने पांच आवश्यकता बताई थी अधिगम के लिए। सबसे पहले इन्होंने बताया था शारीरिक आवश्यकता, दूसरा इन्होंने बताया था सुरक्षा संबंधी आवश्यकता, थर्ड इन्होंने बताया था समूह संबंधी आवश्यकता, और फोर्थ इन्होंने बताई थी आत्मसम्मान की आवश्यकता, और लास्ट में बताई थी इन्होंने आत्मसिद्धि की आवश्यकता। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पांचों की पांचों आपको याद होनी चाहिए। वापस देख लेते हैं। फर्स्ट है शारीरिक आवश्यकता, सेकंड है सुरक्षा संबंधी आवश्यकता, थर्ड है समूह संबंधी आवश्यकता, फोर्थ है आत्मसम्मान की आवश्यकता और फिफ्थ है आत्मसिद्धि की आवश्यकता। कई बार क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ये आपको ध्यान रखने में आपको साथ में बता रहा हूँ। फिर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है अनुभवजन्य सिद्धांत, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है। इनके जो प्रवर्तक हैं वो है कार्ल रोजर्स, और इनकी जो ट्रिक है वो काफ़ी आसान है। तो देखते हैं इनकी जो ट्रिक है वो ट्रिक क्या है। रोज अनुभव से सीखते हैं हम। रोज हम किससे सीखते हैं? अनुभव से। तो रोज अनुभव से सीखना, ये इसकी ट्रिक है। सीखना, यहाँ पर अधिगम आप ध्यान रखें, अधिगम का सिद्धांत रोज से होगा कार्ल रोजर्स, रोजर्स अनुभव से अनुभव, अनुभवजन्य सिद्धांत। ये ट्रिक काफ़ी सिंपल है, आप अगर इसको ध्यान में रखते हैं तो ये आपको याद हो गया होगा। अनुभवजन्य सिद्धांत हम रोज किससे सीखते हैं? अनुभव से सीखते हैं, तो कार्ल रोजर्स। नेक्स्ट है प्रतिस्थापन सिद्धांत, इसके प्रवर्तक थे गुथरी। इन्होंने अपना प्रयोग जो किया था वो किया था इन्होंने खरगोश पर प्रयोग किया था। तो इनकी जो ट्रिक है वो है थर के स्थान पर खर। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, थर के स्थान पर खर। थर से होगा गुथरी। आप पीछे देख सकते हैं, देख सकते हैं थर यहाँ पर आ रहा है। गुथरी स्थान से होगा प्रतिस्थापन, स्थापन, ये आप ध्यान रखें। और खर से होगा खरगोश, तो ये आप ध्यान रखें, थर के स्थान पर खर, ये ट्रिक है, इसको आप ध्यान रखते हैं तो ये आपको आसानी से याद हो सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, ये काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है और इसके क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे हुए हैं, तो हम इसको डिटेल में देख लेते हैं। अधिगम सोपान सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? तो रॉबर्ट गेने के द्वारा दिया गया। तो ये आप ध्यान रखें, इसकी जो ट्रिक है वो इस प्रकार है, जो हम गहने खरीदते हैं वो कहाँ से खरीदते हैं? वो हम खरीदते हैं शॉप से, शॉप यानी दुकान से। तो अधिगम यहाँ पर सोपान आ रहा है तो शॉप, तो ये आप इस तरह इसको याद रख सकते हैं। तो अब हम जो रॉबर्ट गेने ने अधिगम के जो सोपान बताए थे वो टोटल बताए थे आठ। कितने बताए थे? आठ। तो उनको देख लेते हैं इन्होंने कौन कौन से सोपान बताए थे। तो सबसे पहले इन्होंने जो सोपान बताया था वो बताया था संकेत अधिगम। सेकंड इन्होंने बताया था उद्दीपक अनुक्रिया अधिगम। थर्ड इन्होंने बताया था श्रृंखला अधिगम। फोर्थ इन्होंने बताया था शाब्दिक अधिगम। फिफ्थ इन्होंने बताया था बहुभेदी अधिगम। सिक्स्थ इन्होंने बताया था प्रत्यय अधिगम। सेवन इन्होंने बताया था अधिनियम अधिगम और लास्ट में एट इन्होंने बताया था समस्या समा, समाधान अधिगम। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वापस देख लेते हैं एक बार। जो रॉबर्ट गेने थे, इन्होंने अधिगम सोपान सिद्धांत दिया था। टोटल अधिगम के आठ सोपान बताए थे। फर्स्ट इन्होंने बताया था संकेत अधिगम, सेकंड बताया था उद्दीपक अनुक्रिया अधिगम, थर्ड बताया था श्रृंखला अधिगम, फोर्थ शाब्दिक अधिगम, फिफ्थ बहुभेदी अधिगम, सिक्स्थ इन्होंने बताया था प्रत्यय अधिगम और सेवन्थ बताया था अधिनियम अधिगम और लास्ट में बताया था समस्या समाधान अधिगम। तो ये आपको ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे हुए हैं, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। फिर हम नेक्स्ट देखते हैं संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है, ये सभी को पता है, जीन पियाजे के द्वारा दिया गया है, कई बार एग्जाम में आ चुका भी है। तो।